वंदे मातरम साथियों, प्रणाम, आप सभी का स्वागत है। और अभी हम हैं यहाँ पर जिसको योग नगरी, तप नगरी और ऋषियों की भूमि माना जाता है, हरि का द्वार यहाँ पर माना जाता है, दक्ष प्रजापति का जहाँ पर अहंकार का मर्दन किया गया, ऐसी तीर्थ नगरी हरिद्वार में हम सभी लोग उपस्थित हैं। और आज राजीव भाई दीक्षित जी की पुण्यतिथि, जन्मतिथि दोनों है, उसके विशेष आयोजन पर आज तीर्थ नगरी हरिद्वार में एक विशेष आयोजन किया गया, जो कैंसर पे एक बड़ा चिकित्सा का सम्मेलन किया जा रहा है। तीसरा महासम्मेलन है ये, और जिसका सीधा आधार है कि भारत के अंदर जो राजीव भाई ने ये ज्योत जलाई थी कि चिकित्सा, रोगी स्वयं चिकित्सक होता है और चिकित्सा क्रांति के द्वारा ही हम लोगों के घर में स्वदेशी से लेकर इस देश में व्यवस्था परिवर्तन की महाक्रांति को जीवित कर सकते हैं, पुनर्स्थापित कर सकते हैं। उसी भाव को करते हुए आज आप देख सकते हैं हरिद्वार में यहाँ पर बहुत सारे लोग उपस्थित हैं, अनेकों लोगों का यहाँ पर आज जमावड़ा लगा हुआ है। बड़े-बड़े यहाँ पर वैद्य धुरंधर यहाँ पर उपस्थित हो रखे हैं, जिनको आप यूट्यूब के माध्यम से सुनते हैं। यहाँ पर ऐसे अनेकों वैद्य यहाँ पर बैठे हुए हैं। Swasth samriddh parivar के हमारे पास गोविंद भाई जी यहाँ पर उपस्थित हैं, इसमें आप अरुण जी हमारे सामने हैं, और यहाँ पर हमारे सभी तमाम जितने भी भाई बंधु लोग उपस्थित हैं, ये सभी राजीव भाई के वो महान पुरोधा लोग हैं जिनके नींव पर, इस जिनकी नींव के आधार पर इस देश में एक दिन कंगूरा ऐसा चमकेगा राजीव भाई के नाम का कि ये जो दशक है ये राजीववादी क्रांति का होगा। इस देश में चाहे न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की जितनी गाथा गाई जाती हो, इस देश को इसको ध्वस्त करने का अगर कोई मार्ग अगर दिखाया है किसी ने तो राजीव भाई दीक्षित जी की वाणी है। और आज हरि के द्वार पर हम बैठकर भगवान नारायण से ये प्रार्थना करते हैं कि जो तेजस्विता इन युवाओं के अंदर दिखाई देती है, और जैसे हमारे कमलकांत जी हैं जो इस काम को कर रहे हैं बड़ी ईमानदारी निष्ठा के साथ, और उसमें गोविंद जी उनका पूरा साथ दे रहे हैं। Swasth samriddh parivar अपने आप में आप दिखा सकते हैं। एक बार मैं कहूँगा आप थोड़ा आगे आइए देवेंद्र भाई, एक बार दिखाइए। ये जितने भी लोग यहाँ पर उपस्थित हैं, सीधे तौर पर इन लोगों का परिचय आपस में बहुतों का नहीं है, लेकिन एक परिचय सबका है कि वो परिचय है राजीव भाई दीक्षित जी का, एक ऐसा व्यक्ति जिसने इस देश के अंदर देशभक्ति को नई परिभाषा दी थी। इस व्यक्ति के आधार पे इस देश के अंदर पे वो क्रांति खड़ी हुई जिसके बारे में सपने में भी किसी व्यक्ति ने नहीं सोचा था। राष्ट्र के अंदर पे एक भी पद राजीव भाई के नाम नहीं है, कोई नेता नहीं, कोई प्रतिष्ठा नहीं, किसी व्यक्ति ने इनको कभी जाना नहीं है ऐसे रूप में। अगर हम बात करेंगे इस देश के अंदर पे युवाओं की धड़कनों के रूप में स्थापित होने की, एक अकेला व्यक्ति जो इस देश में आता है, लोगों को जगाता है, इस हरिद्वार के अंदर भी जिसने कई व्याख्यान करे हों और पूरे भारत में प्रवास किया हो, आज वो व्यक्ति हर व्यक्ति के हृदय में छाया हुआ है। ये क्रांति राजीव भाई के नाम पर जो इस देश में खड़ी हुई है, यही रिश्ता का निर्माण करती है। व्यक्ति से व्यक्ति और व्यक्ति से समाज और समाज से राष्ट्र का कैसे एकीकरण होता है, इसकी चिंगारी यहाँ पर दिखाई देती है। और बड़ा गौरव हमें होता है, ये गौरव बोध है अपने आप में कि ऐसा कार्य यहाँ पर हमारे सामान्य लोग कर रहे हैं। कमल भाई चाहे गुरुकुल के रूप में, जो हमने गुरुकुल वहाँ पर प्रारंभ किया था पाली में, पाली से निकलकर आप सोचिए यहाँ हरिद्वार के अंदर पे अगर ये कार्य किया जा रहा है तो कितनी कृपा स्वयं परमात्मा हमारे हमारे ऊपर कर रहा है, स्वयं नारायण कर रहे हैं, हरि की भूमि में ये काम निकल के सामने आता है। तो मेरा सभी से कहना है, इस जितने लोग आप यहाँ पर देख रहे हैं कि कैसा लगता है आप लोगों को साथियों जब आप इन लोगों को देखते हो। आप ये कभी मत सोचना इस देश में कभी भी kranti खड़ी नहीं हो सकती। आप कभी ये मत सोचना इस देश के अंदर वीर पुरुष पैदा नहीं होते। इस देश के अंदर पे जब ऐसा प्रश्न स्वयं लक्ष्मण ने किया था जनक के कहने पर कि यहाँ पर जनक ने जब सवाल किया कि वीर तो यहाँ पर पैदा नहीं होते, तो जब लक्ष्मण ने कहा था तुमने वीर देखे ही कहाँ हैं अभी तक, और जो तेजस्विता जब लक्ष्मण ने वहाँ पर दिखाई थी, जो बातें धरती के अंदर पे आके राजीव भाई ने हमेशा ये बात कही कि ये धरती जो है कभी वीर विहीन नहीं होती है। तो मुझे निश्चित तौर पर लगता है कि इन्हीं लोगों के मध्य से एक दिन एक चेहरा ऐसा उभर कर सामने आएगा जो इस राष्ट्र के अंदर शोधन करेगा इस राजतंत्र का, इस प्रजातंत्र का, साथ में चिकित्सा की kranti का। क्योंकि चिकित्सा के नाम पर जितनी लूट और खसोट चल रही है, जितना ज़्यादा इसके नाम पर हमें बर्बादी, हमारे युवाओं को गर्त में डाला जा रहा है, जहर उनकी शिराओं में भरा जा रहा है, उन्हें अगर चिकित्सा के नाम पर कोई बात कही जाती है तो उनको ऐसे ऐसे लोगों के बाहर पीछे डाला जा रहा है जहां से उनको मौत निकल कर सामने आ रही है। ना पैसा रहता हाथ में, ना कुछ रहता है। और ये कोरोना का पूरा प्रकरण गवाह है कि एलोपैथी के तंत्र को से आगे बढ़कर आयुर्वेद ने काम करके दिखाया है। ये गोविंद भाई जैसे लोग प्रमाण हैं, कमलकांत जैसे लोग प्रमाण है अपने आप में। इस देश में जितने यहाँ वैद्य आ रखे हैं प्रमाण है कि इन लोगों के कही हुई बातों से कितने लोगों का कोरोना ठीक हो गया यहाँ पर। और उस कोरोना के नाम पे आपको पता है क्या क्या अत्याचार देश में हुए, और यहाँ तक कि वैक्सीन में, फिर मैं ये बात ये बात से गड़बड़ हो जाएगा वैसे पूरा वीडियो अपने आप में गोविंद भाई, लेकिन जो भी वो घुसेड़ा गया, टीका लगाया गया, उस टीके को लगाकर, जिस देश में गाय की रज का टीका लगता था, मिट्टी का, गाय के चरण का टीका लगाया जाता था, उस देश में गाय के रक्त का टीका लगाया गया और उफ तक नहीं करी इस देश के लोगों ने। और मंगल पांडे की जिस kranti की हम बात करते हैं, गाय का चरम प्रयोग करने के मामले में ही मंगल पांडे ने विद्रोह कर दिया था। मंगल पांडे को भी पता था कि देश तब भी गुलाम है, उसको पता था अपने आप में, और उस समय भी वो अंग्रेजों का नौकर है, उन्हें पता थे। लेकिन मंगल पांडे को समस्या इससे नहीं हुई, समस्या इससे हुई कि मेरा धर्म कैसे भ्रष्ट कर दिया गया, मेरा स्वास्थ्य कैसे नष्ट कर दिया गया गाय का चरम खिला के। आज देश के अंदर ये परिवर्तन हो रहा है और गलत कर दिया गया। तो मैं सीधे तौर पे सामने कहना चाहूंगा हमारे गोविंद भाई से कि थोड़ा वो मार्गदर्शन करेंगे। कमलकांत जी हमारे बीच में आ रखे हैं, जो तीसरा यो बहुत ही बड़ा सम्मेलन करा रहे हैं। यहाँ पे आप देखते हैं, एक बार ये बोर्ड भी दिखा दीजिए आप यहाँ पे, मैं कहना चाहूंगा आपको देवेंद्र भाई। तृतीय जो अपने आप में कैंसर विशेषज्ञ महासम्मेलन आप देख रहे हैं हरिद्वार में हो रहा है। दक्ष की ये मैं कहना हूं, दक्ष का अहंकार टूटा था इस भूमि में, इसलिए कमल जी का ये सीधे तौर पर ये जो पूरा उद्देश्य यही है कि दक्षों का अहंकार खत्म होना चाहिए। जब दक्ष का अहंकार खत्म होगा तब वहां पर से कुछ नया निकल कर सामने आ पाता है। कहने का मतलब है इस देश में अच्छे लोगों को खड़ा होना पड़ेगा और शोधन करना पड़ेगा चिकित्सा के इस पूरे क्षेत्र का, क्योंकि अगर चिकित्सा में अगर शुद्धिकरण नहीं हुआ, इसका शोधन नहीं हुआ, तो इतनी तरह से बरगलाने वाले लोग हैं। और जैसी प्रामाणिकता चिकित्सा के क्षेत्र में चाहिए, उस बात के लिए यहाँ पे गोविंद जी और कमलकांत जी खड़े हो रखे हैं। सीधे तौर पे अगर आपके पास चिकित्सा पर कोई भी प्रामाणिकता से आप बात कह रहे हैं या काम कर रहे हैं तो आपको उसका प्रमाण देना ही पड़ेगा। एक रोगी का ये अधिकार है जानने का कि जिससे वो चिकित्सा करने जा रहा है वो कितना प्रतिष्ठित है, कितना उसकी बात में प्रामाणिकता निकलकर सामने आती है। और यही उद्देश्य इस कैंसर महासम्मेलन का हो रहा है कि कैंसर के द्वारा इतने लोग भटक रहे हैं निरंतर, उनके संग गलत होता जा रहा है, मर रहे हैं, वो अपने रिश्तेदारों को खो रहे हैं, अपने अपने नौनिहालों को खो रहे हैं। उसके लिए ये दर्द को जो महसूस किया है कमल भाई ने या गोविंद भाई ने या जितने भी यहाँ पर वैद्य उपस्थित हुए हैं, इनका यही लक्ष्य है। और मैं कमल भाई से जानना चाहूँ, कमल भाई क्या सोच रहे हैं, कैसा लग रहा है तीसरा महासम्मेलन? बहुत लोग यहाँ पर उपस्थित हो रखे हैं, हम देख रहे हैं, और तमाम तरह के मीडिया बंधु भी यहाँ पर आ रखे हैं और साथ में यहाँ पर वैद्य भी आ रखे हैं, कई यहाँ पर प्रतिष्ठित वैद्य हैं। कौन कौन आए आप बताइएगा और अपनी बात रखिए।
आ, इस तीसरे महासम्मेलन में भारत के लगभग सभी राज्यों से वैद्यगण आए हैं। विशेष रूप से डॉक्टर अरुण वर्मा जी हैं और आयुर्वेद के क्षेत्र में जिन्हें विषम पितामह कहा जाता है डॉक्टर सुनील जोशी जी, जिनको अथा ज्ञान है और लगभग भारत में जितने भी बीएमएस डॉक्टर हैं वो सब उन्हीं से निकले हैं। और उत्तराखंड में दो ऋषिकुल और गुरुकुल कांगड़ी दो बीएमएस के और पीजी के कॉलेजेस हैं जो भारत के सबसे प्राचीन हैं। उन उनमें भी उन्हीं के मार्गदर्शन से चल रहे हैं। उसके अलावा वैद्य हंसराज चौधरी जी और बहुत सारे वैद्यगण आए हैं। लेकिन जहाँ तक मैं देख पा रहा हूँ, एक बात भगत सिंह जी ने बोली थी जो मुझे बहुत आज भी सार्थक लगती है कि संपूर्ण विश्व का शत्रु अगर कोई है तो वो पूंजीवाद है। और उसी बात को भाई Rajiv Dixit जी ने बहुत सरल रूप में रास्ता हमें दिया कि अगर पूंजीवाद के हथियार को अगर हम तोड़ सकते हैं तो स्वदेशी से। और स्वदेशी को अगर हम समझेंगे तो स्वदेशी का मतलब ही परमात्मा से निकलता है, प्रेम से निकलता है, सत्यता से निकलता है, सात्विकता से निकलता है, धर्म से निकलता है। लेकिन दुख इस बात का है कि राजीव भाई को गए हुए आज 12 वर्ष हो गए हैं। राजीव भाई ने आयुर्वेद को, जितना मैं समझाऊं मैं गलत हो सकता हूं, राजीव भाई ने आयुर्वेद के विषय में जो कुछ बोला, मरे हुए आयुर्वेद में प्राण फूकने के लिए बोला, क्योंकि उस समय आयुर्वेद के जितने भी लोग थे ये मान चुके थे कि आयुर्वेद से कुछ होता ही नहीं। उसका जीता जागता उदाहरण है, सरकार बीएमएस डॉक्टर बनाती है। आप आज भी देखोगे तो 70% लोग एलोपैथी यूज करते हैं। उस समय हमारे देश की ये स्थिति थी, आयुर्वेद पे कोई भरोसा ही नहीं कर रहा था। तो राजीव भाई ने प्राण डाल दिया आयुर्वेद के अंदर, आयुर्वेद के लोगों के अंदर, और लोग खड़े होने शुरू हुए। और आप सबको पता है कि पूंजी की ऐसी व्यवस्था है वो हर जगह अपना स्थान बना लेती है। उदाहरण के लिए मैं बात करूं कि यूरिया डीएपी ने जब पूरे देश में जहर फैलाया, तो जब वो चारों तरफ उसकी सच्चाई आनी शुरू हुई तो उसी पूंजी ने उठ के जैविक खाद के अंदर अपना स्थान बना लिया। वहाँ पे भी वही लोग हैं जो यूरिया डीएपी में थे। ठीक इसी प्रकार से जब एलोपैथी का सारे की सारी सच्चाई समाज को पता लगने लगी राजीव भाई जैसे योद्धाओं के माध्यम से, तो जो पूंजीपति एलोपैथी में बैठे थे उस विचारधारा के, भगत सिंह की जो पूंजीवाद की परिभाषा वो ये नहीं कहती कि आपके पास पैसा ज़्यादा है तो आप नुकसानदायक, पैसा रतन टाटा के पास भी है, उस पैसे का अंतिम उपयोग क्या कर रहे हो, किस लक्ष्य से आप पैसा बना रहे हो, वो पूंजीवाद है। पवित्रता के साथ अपनी मेहनत करके अपनी कर्मठता से आप, आप धर्म के मार्ग पे चलते हुए अगर आप अर्थ एकत्रित कर रहे हो तो वो पूंजीवाद नहीं है। लेकिन अधर्म के मार्ग पे चलते हुए आज चिकित्सा क्षेत्र में जितनी बड़ी लूट है, आप देखिएगा कैंसर के विषय में, मैं सिर्फ मैंने कैंसर इसलिए उठाया है, अगले सम्मेलन से हार्ट को उठाएंगे।
कि आप एक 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 रोगी को मैं आपसे मिलवाऊंगा। 28 वर्ष की एक बहन जी है, 50 लाख रुपए खर्च कर चुकी, घर बिक चुका है, ज़मीन बिक चुकी है, और ऐसी व्यवस्था हमारे देश में खड़ी होगी। तमाम एलोपैथी के लोगों के पास भी गई, मेरे पास भी आई, मैं भी ठीक नहीं कर पाया, मैंने भी उससे पैसे लिए, मुझे बड़ी गिल्टी फील भी हुई इस बात से जब पता चला, क्योंकि मेरे पास जब वो 3 महीने दवा ली तो वो दोबारा किसी धाम पे चली गई। उस धाम पे जल्दी नंबर लगवाने के लिए उसने 21,000 रुपये दिए। ये भी धर्म के नाम पे भी कितना बड़ा खेल है कि भाई एक दिन में नंबर आ जाएगा और कैंसर ठीक हो जाएगा। उसने 21,000 रुपये दिए, वहाँ भी ठीक नहीं हुआ। फिर अंत में फिर मेरे पास आई, बोली गुरुजी मेरे को संकल्प लेना है। तब मैं उस दिन फ्री था, 10 मिनट बैठा, मैं 9 मिनट रोया उसकी गाथा सुन के कि 8 साल का बच्चा 40 लाख रुपए खर्च कर चुकी, इतना कर्जा उसके ऊपर हो चुका है, तो वो, वो तो इंसान तो चला गया, लेकिन उसकी 10 साल वो कहाँ से उतारेगी वो पैसे को। और उस लूट तंत्र में हम पूरा का पूरा आयुर्वेद भी शामिल है, जितनी पत्तियां सब शामिल है। होना ये चाहिए था कि राजीव भाई ने ये एलोपैथी की कमियां इसलिए बताई थी कि हम उसका विकल्प दें। मान लो कैंसर कीमो से ठीक नहीं होता है तो हमें आयुर्वेद में विकल्प तो देना ही पड़ेगा, लेकिन पवित्रता के अभाव में हमारी सारी पद्धतियां बिल्कुल लुप्त होती जा रही हैं। और ये कैंसर विशेषज्ञ जो महासम्मेलन है ये सच के ऊपर टिका है। यहाँ उसी व्यक्ति को मंच दिया जाता है, बोलने दिया जाता है जो ठीक किए गए रोगियों की संख्या बताता है। पिछले में हमने एक एक की संख्या बताई थी, इस बार हमने ये किया है कि हम बस ये बताएंगे कि पहला, दूसरा, तीसरा। उसका कारण ये रहा कि विकास भाई उसके बाद लोगों ने मतलब बिल्कुल इग्नोर कर दिया कि भाई संख्या बताने से हमारा वो होता है। हालांकि ये कुछ ना कुछ हमारी मनोस्थिति कमज़ोर है, क्योंकि सुनील जोशी जी ने आज भारत के भीष्म पिता हो, माँ होते हुए भी ये सिद्ध करके गए कि उनका कितना ऊंचा लेवल है। उन्होंने मंच के माध्यम से कहा कि एक भी मतलब रोगी ठीक नहीं हुआ है, जो उनकी नई रिसर्च टीम बनी है। 50 लोगों को उन्होंने दिखाया, 4 खत्म हो गए, 46 में प्रोग्रेस है, तो वहाँ से परिणाम निकलेगा। मैं कहता हूँ कि सुनील जोशी जी जैसे जो योद्धा हैं चिकित्सा जगत के, वो परिणाम देंगे, उनके विचार परिणाम देंगे। उन्होंने असंख्य रोगी ठीक किए हैं, लेकिन वो कभी ये नहीं कहते मैंने 50,000 ठीक कर दिए। तो पवित्र लोग जब एकत्रित होंगे तो आयुर्वेद में परिणाम आएगा और पवित्र लोग ही राजीव भाई का सपना पूरा कर पाएंगे। ऐसी ऐसी राजीव भाई के चित्र का भी व्यापारीकरण हो रहा है। आप अगर देखोगे तो जब तक व्यक्ति जिंदा होता है उसका उपयोग बहुत कम होता है, तिरस्कार ही होता है उसका। मरने के बाद पुरस्कार अलग-अलग रूपों में दिया जाता है। आप एक बार देखिएगा, अपनी राजनीतिक व्यवस्था को समझिएगा, गांधी जी को जाने के बाद कितने लोगों ने उनका व्यापारीकरण किया, उसके बाद अब भगत सिंह का व्यापारीकरण शुरू हो गया है। इसी तरीके से राजीव भाई के चित्र को भी बेचने का कार्य चल रहा है। अलग-अलग आप हॉस्पिटलों में देखोगे, अलग-अलग तरीके से देखोगे आप, तो पवित्रता की नितांत आवश्यकता है। और मैं तो ये सभी कार्यकर्ताओं से, सभी साथियों से एक ही बात कहूँगा कि जिस दिन हम पवित्रता ले आएंगे, परमात्मा हमें सब कुछ दे देगा। सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
बिल्कुल ठीक बात कही है कमल जी ने और इसी के साथ मैं लेके चलूंगा एक बार गोविंद जी के पास। गोविंद जी क्या कहेंगे, कैसा लग रहा है सम्मेलन? स्वस्थ समृद्ध परिवार के तौर पे घर घर तक पहुंचने का एक परिकर बनाया गोविंद जी ने, बहुत अच्छा प्रयास था, आप सभी जानते हैं अपने आप में, मुझे कहना नहीं है ज़्यादा इसमें। लेकिन देखिए गोविंद जी ने राजीव भाई का जो रसोई का ज्ञान था, रसोई का जो विज्ञान था, इतनी सरलता और सहजता से उन लोगों तक लेकर गए हैं कि आज व्यक्ति जो बड़े-बड़े चिकित्सक भी हैं वो उनसे सलाह करते हैं, फ़ोन करके पूछते हैं अच्छा इसमें किस चीज़ का प्रयोग करना पड़ेगा। तो सूक्ष्मता के आधार पर रसोई के उस ज्ञान को जो राजीव भाई की प्रेरणा से प्राप्त किया, बहुत ही बखूबी से और बहुत अच्छी प्रेरणा और सद्भाव के साथ पूरे देश भर में कर रहे हैं। ऐसे गोविंद भाई से जानना चाहेंगे कैसा लग रहा है इस सम्मेलन में और क्या विशेषता आप देखते हैं?
वंदे मातरम। मैं तो ये कहूँगा कि दिल इतना रो रहा है क्योंकि जिस तरीके से कमल भाई ने बोला है ना, वही दर्द मेरे पास भी है। मैं कैंसर का इलाज नहीं करता, भाई होके मदद करने का प्रयास करता हूँ, लेकिन जब पता चलता है कि सारे लुटेरे बैठे पड़े हैं, कोई सच बोल के उसको आगे राह नहीं दिखाता है, तो इन्हीं चीज़ों को जानने के लिए हम पीछे कई बारों से कमल भाई से मिल के और उनके प्रयास के साथ हम हैं कि मैं किसी भाई बहन, क्योंकि कल भी मेरे पास यहाँ आने से पहले मेरे पड़ोस से एक ब्लड कैंसर का मरीज आया, कह रहे आप अगर वहाँ जा रहे हैं तो मेरे लिए कुछ ढूंढ लेके आइएगा। मतलब इस तरीके से चीज़ें होती हैं। इतने रोज़ के पचासों फ़ोन आते हैं, कई ऐसे, मतलब अभी सूरत से कुछ दिन पहले की बात है, पंद्रह दिन पहले की बात है, मात्र पंद्रह दिन में एलोपैथी, हिम्स हॉस्पिटल, मतलब और भी बहुत सारे लोगों ने उनसे पैंतीस लाख रुपए पिछले तीन महीने में ले लिया और जो स्थिति उनकी पहले चल के ऑफिस जाते थे, अब वो घर पे बैठे पड़े हैं। तो ये चीज़ें जो है एक भाई का दर्द है, उस दर्द को समझने के लिए मैं यहाँ पे आया हूँ, क्योंकि मतलब आप सभी से यही विनती करूँगा कि आप अपने रसोई को पहचान लें, क्योंकि रसोई में आपके साथ कोई झूठ फरेब छल छल कटप कपट नहीं कर सकता। आपकी जड़ी बूटियों से कपट कर सकता है, आपको जड़ी बूटियों के नाम बता देगा, आप उसको पहचान नहीं होगी। लेकिन रसोई घर एक ऐसा औषधालय है जहां हर चीज़ हर को मालूम है। अगर आप अपना वहीं खान पान अच्छा कर लेंगे, वहीं मसालों से इलाज शुरू में ही कर लेंगे तो कैंसर क्यों बनेगा। राजीव भाई ने जिस तरीके से बताया था कि अगर आप यूरिया खाते हो, आपके शरीर में केमिकल जाता है तो केमिकल निकालना सीख लो। तो मेहनत करें, पसीना बहाएँ, स्वस्थ रहें, समृद्ध बनें और अपने रसोई घर को पहचानें, अपने रसोई घर को सुधारें। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।
देवेंद्र, देवेंद्र भाई, सीधे तौर पे एक बात कहना चाहता हूं, जो बात गोविंद जी कह रहे हैं, देखिए जिन लोगों का उन्होंने नाम लिया, चाहे हिम्स का बात है इसमें, ये वो लोग हैं जिनका हमने प्रचार किया है, समझ रहे हैं आप? ये वो लोग हैं जिनके आधार पे हम लोग टिके रहे। राजीव भाई के समर्थकों ने इन लोगों को आगे बढ़ाया है, चाहे उसमें चाहे डॉक्टर विश्वरूप रॉय चौधरी का नाम आता हो, किसी का नाम आता हो। जब कोई व्यक्ति सत्य के लिए संघर्ष करेगा, राजीव भाई का पूरा परिकर उनके साथ खड़ा है। लेकिन अगर उस पूरे संवाद के साथ, उस सिद्धांत के साथ कोई भी व्यक्ति अगर विकृति लेकर आएगा, चाहे वो स्वयं कोई भी होगा, उसका विरोध करना भी राजीव भाई के समर्थकों का नैतिक दायित्व होता है। अगर कोई पथभ्रष्ट होता जा रहा है, उसको रास्ता दिखाइए, कोई गलत कर रहा है उसको बोलना पड़ेगा।
अगर ये चीज जो कही है गोविंद जी ने ये सत्य है और जो चीज सुनाई में दे रहा है, अगर अपने राजीव का चित्र लगा के अगर हिम्स के आधार पे भी लूट तंत्र चल रहा है, अगर उनके संग छलावा किया जा रहा है, तो वास्तव में उनको अपना पुनर्मूल्यांकन करना चाहिए और ये करना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि आज तो हम चुप हैं, अभी हमें काम करना है अपने आप में, लेकिन अगर ये छलावा ऐसे चलता रहा और ऐसे लोग भावुक होते गए जो चिकित्सा के क्षेत्र में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तो निश्चित तौर पे ये अच्छा नहीं है, क्योंकि ये राजीव भाई के वैसे लोग हैं जिन्होंने आत्मा से उसको जीना स्वीकार किया है। ये कमर्शियल तंत्र के आधार पे यहाँ नहीं आए हैं, ये सेवा से काम करना चाहते हैं। तो यही सब मैं कहना चाहूँगा, सबको शुभकामनाएं। और राजीव भाई का आज जो swadeshi divas है 30 नवंबर का, जो अंग्रेजी तिथि के आधार पे है, इसमें हम सभी को बहुत शुभकामनाएं देते हैं। राजीव भाई कभी मरा नहीं करते, ध्यान रखिएगा, वो बलिदान हुए हैं, लेकिन हम उनकी पुण्यतिथि से बढ़कर इसको जन्म तिथि के रूप में मनाएंगे। आज 55 साल के हमारे राजीव भाई हुए, ऐसे राजीव भाई को हम सशत नमन करते हैं। तो बोलिए भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, राजीव भाई, राजीव भाई, राजीव भाई। ठीक है।